ओम गंगणपतयै नमो नमः बोलिये गौरी नंदन भगवान श्री गणेश्ची महराज की भक्त जनों तीनों लोकों में भगवान गजानन जैसा दयालू और क्रिपालू कोई नहीं है इनके अस्ट मिनायक रूपों की अनेकानेक गाथाएं वेद पुराणों में वर्निति परंतु इनके जन्की गाथा अत्यंत रोचक और परोपकारी है जिसे सुनने मात्र से मनुष्य के बुरे कर्मों का समूल विनाश हो जाता है और वो मनुष्य भौतिक जीवन के समस्त सुक भोग कर अंत तहे भगवान श्री गणेश जी के चर्णों में मुक्ति प्राप्त करता है तो आईए सुनते हैं श्री गणेश जी की पावन जन्म कथा श्री गणेश के चन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म के गाथा एक बार की बात है भक्तों भगवान भोले नात को तप में लीन देखा तो मा गोरा के मन में स्नान करने का विचारा गया उन्होंने अपनी दो सक्षियों जया और विजया को संग में लिया और स्नान करने हेतु महलों में आ गई सक्षियों ने मा गोरा को उपटन लगाया ही था कि जया के मन में विचार आया हे सक्षि द्वार पर तो कोई पहरेदार है ही नहीं यदि कोई भीतर आ गया तो सर्वनाश हो जाएगा मा गौरा ने मन में विचार किया शरीर से उपडन उतारा उसे मानव आकृती प्रदान की और प्राण मंत्र फूप कर उसमें प्राण भर दिये और देखते देखते एक हस उस्ट बालक उनके सनमुक था मा गौरा ने उस बालक को क्या आदेश दिया आईए सुनाता हूँ जाओ जाकर द्वार पे बैठो और पहरा दो लगवाए इतना ध्यान रहे बालक के कोई भीतर ना आपाए मैया को प्रणाम किया और गौर पे आके पधारे है इधर के लाश पे भोले बाबा गौरा गौरा पुकारे है नंदी ने भोले को बताया नंदी ने भोले को बताया मैया गई सनान है भगतों का तल्यान है करते गौरी पुत्र भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानन्द भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा शिव जी को जब ग्यात हुआ के गौरा स्नान करने है तू महलों को गई है तो वो उनसे मिलने उसी ओर चल दिये द्वार पर बालक बैठा देखा परीचे पूछा तो बालक ने बतलाया कि मैं तो अपनी माता का फुत्र हूँ और उनकी आग्या से द्वार पर पहरा देता हूँ भोले नात ने कहा मैं गौरा का स्वामी हूँ और भीतर को जाने लगे तभी बालक ने उन्हें बीच मार्ग में रोक दिया यहे देखकर नंदी भिंगी और अन्य शिवगणों को अत्यंत क्रोध आया और वो बालक से युद्ध करने लगे परन्तु बालक के अधव्य साहस के आगे वे सारे के सारे हार गए अब शिवशंकर के क्रोध का कोई भी पार नहीं था और क्रोध में जब भोले नात आते हैं तो क्या क्या हो जाता है आईए सुनते हैं कीजे नेत्र को खोला शिवने हाथ तुशूल उठाया है खीच के बालक पर था मारा उसका शीश उड़ाया है मागोरा चितकार मचाती भवन से बाहर आई है मेरे लाल को क्यों मारा है तेने लगी दुहाई है पुत्र को मेरे जीवित कर दो पुत्र को मेरे जीवित कर दो वरना स्रिस्टी शमशान है भगतों का कल्यान है करते कजानंद भगवान है गोरी पुत्र भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते कजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा मा गोरा ने जब कटे हुए शीश का बालक देखा तो चंडी रूप धर कर चीतकार करने लगी कि यदि मेरे पुत्र को जीवित नहीं किया तो सारी स्रिस्टी को आज शमशान बना दूगी भोले नात ने विश्णु जी से आग रह किया कि जाईए और मार्ग में जो भी पहला प्राणी मिले उसका शीश लेकर आईए विश्णु जी मार्ग में गए तो सबसे पहले एक गज बालक उनके सम्मक पड़ा उन्ही का शीश लेकर श्री विश्णु जी वापस आ गए भोले नात ने मंत्र पड़कर गज का शीश बालक के कटे धड़ से जोड दिया और बालक उन्हें जीवित हो गया चहुं और बालक की जैजेकार होने लगी अब प्रश्ण यह था कि बालक का नाम क्या हो इस पर भुले ने क्या बताया आईए सुनते हैं तुम इन गणों के इश हो बालक सो गणेश कहलाओगे मेरा ये बरदान है तुमको प्रथम तुपूजे जाओगे सबसे पहले पूजा तिहारी सबसे पहले नाम तेरा भगतों के हिरदे में रहेगा ए गणपती तो वास तेरा तुम सा उपकारी ना तोई ये मेरा बरदान है भगतों का कल्यान करते गजानंद भगवान है गौरि पुत्र भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते बजानंद भगवान है बजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भक्त जनों कैलाश परवत पर श्री गणेश के जन्म की धूम मच गई नंदी को देखो धोल बजा बजा कर नाच रहा है भिंगी को देखो सोने का थाल पीट रहा है शिवगन शंक मंजीरे बजा रहे हैं तीनों लोकों में भगवान गणेश की जैजय कार हो रही है ब्रह्मा जी जब गणेश जी का दर्शन करने आये तो उन्हें वेदों का ज्यान दे दिया ब्रह्मानी ने स्वर और बुद्धि का ज्यान दिया विश्णु जी ने सुदर्शन चक्र की शक्ती तो मा लक्ष्मी ने धन्धान की वर्षा कर दी सभी देवी देवता अपनी अपनी शक्तियों से बाला गणेश को नवासते जाते उनके धर्शन करते और जयजय कार लगाते जाते आगे आगे क्या लीला होती है भक्तों आईए बतलाता हूँ सूर्य ने अपने तेज को भग्तों श्री गणेश को सौप दिया अगनी ने ज्वाला में घुन वर्षा पवन देव ने वेग दिया शिव जी के तिर शूल की शक्ति भाल गणेश में आई थी मादुर गा की आठ भुजाओं की शक्ति भी समाई थी हर कोई तुमरी जै बोले हाँ हर कोई तुमरी जै बोले करता तेरा गुण गान है भक्तों का कल्यान करते गौरी पूत्र भगवान है श्री गनेश भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते जजानंद भगवान है जजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा मा गौरा की प्रसन्नता को तो जैसे पंखी लग गए थे भक्तों बार बार अपने लाडले गणेश की बलईया लेती और उनकी नजर उतारती चलती भाई कार्तिक भी गणेश को देख देख कर अती प्रसन्न हो रहे थे जिस तरहे पूरे कैलाश परवत पर भगवान श्री गणेश के आगमन पर प्रसन्नता चा गई थी ठीक उसी तरह बपा मोर्या अपने भक्तों के जीवन में प्रसन्नता भर्षो लास यश वईभव कीरती और धनधान भर देते हैं तो एक बार दोना हाथ उठा कर मेरे साथ सच्चे हृदे से बोलिए बोलिए गौरी पुत्र देव गजानन गणेश की जिसने गणपत नाम को ध्याया मोदक भोग चड़ाया है आरति चालीसा भी गाई चंदन तिलक लगाया है उन भगतों की भव सागर से आपने नई आतारी है देव गजानन सब भगतों पे देखो सदा उपकारी है तीन लोक में देव नहीं है इनसा कोई महान है भगतों का कल्यान है करते गौरी नंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानन भगवान है गजानन भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा श्री गनेश के जन्म की बड़ी महान है श्री गन की जन्मेश